Hello and welcome again on my YouTube channel creative and info hub. मैं हूं मनीषा मीना, लेके आई हूं आपके लिए D.el.ed 1st year का एक और Question Paper. सो, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एजुकेशनल एंड सोसाइटी का Question Paper जो कि हमारा होने वाला है D.el.ed 1st year Students के लिए। आप देख सकते हैं ये जो Question Paper है ये डाइट राजेंद्र नगर से आया है, क्योंकि डॉक्टर लवली पुरी मैम जो है वो डाइट राजेंद्र नगर से हैं, तो डाइट राजेंद्र नगर का ये Question Paper है। तो आप इस वीडियो को ये मान सकते हैं कि ये सही वीडियो है, कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दी जाती है। मेरे चैनल पे मैं पूरी पूरी कोशिश करती हूँ कि सभी चीज़ें आपको ऑथेंटिक मिलें, कोई भी चीज़ें आपको मिसगाइड ना करें। तो आप पूरी तरीके से मेरे चैनल पे और मेरे कंटेंट पे ट्रस्ट कर सकते हो। If yes do like this video, share करें, SUBSCRIBE करें, अपने फ्रेंड्स के साथ SHARE करें। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इससे पहले मैंने आपके साथ ऑलरेडी सीडीपी का Question Paper SHARE किया है। आई होप वो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बहुत ही जल्दी आपकी फाइनल एग्जाम्स की डेट शीट आ जाएगी। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि फाइनल एग्जाम्स की डेट शीट कब आएगी, तो अभी तक नहीं आई है क्योंकि कुछ डाइट्स में प्री फाइनल एग्ज़ाम्स अभी होने बाकी हैं। तो पहले उनके प्री फाइनल एग्ज़ाम्स होंगे, कुछ डाइट्स में हो चुके हैं, तो वो जिनके हो चुके हैं वो अपने फाइनल एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करें। और आपकी फाइनल जो डेट शीट है वो शायद शायद पंद्रह अप्रैल तक आ जानी चाहिए। शायद जहाँ तक मेरे को लगता है कि पंद्रह अप्रैल तक तो आ ही जानी चाहिए, क्योंकि आपके जो एग्ज़ाम्स होते हैं वो अप्रैल एंड या फिर मई स्टार्टिंग से हो जाते हैं, तो एटलीस्ट पंद्रह दिन पहले तो वो प्रिपरेशन के लिए बताएंगे ही। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जितना जो बेसिक चीज़ें हैं, इंस्ट्रक्शंस हैं, आपने पिछली वीडियो में भी देखा, बट इस वाली वीडियो में हम दोबारा से देखेंगे क्योंकि आ, हर सब्जेक्ट का पैटर्न अलग है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइम आपका तीन घंटे है और मैक्सिमम मार्क्स आपके सेवेंटी फाइव मिनट्स हैं, जो कि बेसिक है। इसके आगे अगर हम बढ़ते हैं जनरल इंस्ट्रक्शंस की तरफ, तो आपके जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे हिंदी में भी अवेलेबल हैं और इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले है all questions are compulsory. This question paper has four parts A, B, C and D. Part A has multiple choice questions, one marks each, तो आपका पार्ट वन जो है वो दस मार्क्स का है। पार्ट बी में आपको पांच क्वेश्चंस दिए गए हैं रीजनिंग बेस्ड, और एक क्वेश्चन आपका दो मार्क्स का है। तो इस तरीके से ये पार्ट भी आपका दस मार्क्स का हो गया। देन नेक्स्ट पार्ट सी आपके आठ क्वेश्चंस हैं, जिनमें से आपको पांच क्वेश्चन करने हैं, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का है। कई बार क्या होता है कि आप या तो ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं या फिर आप ध्यान से नहीं पढ़ते हैं और आप आठ के आठ क्वेश्चन करके जा, आ जाते हैं। उसमें कोई बुराई नहीं है, अगर आपके पास टाइम है तो आप कर सकते हो, पर उसका फिर बेनिफिट क्या है।
आप ये तो टीचर को दिखा दो कि, कि हाँ बच्चे को आता है, पर आई थिंक वो बेवकूफ़ी होती है कि आपको जब पूछा नहीं गया है सिर्फ पाँच क्वेश्चन ही करने तो आप आठ क्यों करने हैं यार, आप बाकी के क्वेश्चंस पे फोकस करो, आप Question Paper को रिवाइज़ कर सकते हो, आप और अच्छे एग्जाम्पल्स लिख सकते हो अपने क्वेश्चन में, ठीक है। तो जितना पूछा जाए उतना ही लिखना है, एक्स्ट्रा नहीं लिखना है। तो आपको आठ में से पाँच क्वेश्चंस करने हैं, तीन मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। तो इस तरीके से पार्ट सी आपका पंद्रह नंबर का हो जाएगा। मैं बार बार बोल रही हूँ, पार्ट सी और पार्ट डी सभी पेपर में, चाहे फर्स्ट ईयर का पेपर हो चाहे सेकंड ईयर का पेपर हो, आठ क्वेश्चंस में से कोई पाँच क्वेश्चन ही करने हैं, ठीक है। उसमें ऑप्शन आपके इंस्ट्रक्शंस में दिए रहते हैं, तो आपको कोई पाँच ही करने हैं अपने अकॉर्डिंग, जो आपको अच्छे से आते हैं आप वो करें। उसके बाद पार्ट डी भी सेम इसी तरीके का है, आठ क्वेश्चंस हैं आठ आठ मार्क्स के, जिनमें से आपको पाँच क्वेश्चंस करने हैं। अब यहाँ पे जो पार्ट थर्ड है आपका, उसकी वर्ड लिमिट है हंड्रेड वर्ड्स, ठीक है। और जो आपका लास्ट पार्ट है पार्ट डी, उसकी वर्ड लिमिट है आपकी थ्री हंड्रेड वर्ड्स। तो आपको वर्ड लिमिट को भी ध्यान में रख के लिखना है, क्योंकि कई बार हम फ्लो फ्लो में ज़्यादा लिख देते हैं, तो हमें ज़्यादा नहीं लिखना है। सेम वही बातें यहाँ पे हिंदी में कही गई हैं, पर इंग्लिश में आपके वर्ड लिमिट नहीं दी हुई थी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन सौ शब्दों में लिखना है आपको आठ मार्क्स वाले क्वेश्चन, और तीन मार्क्स वाले जो प्रश्न है उनका उत्तर आपको सौ शब्दों में लिखना है। तो इसीलिए इंस्ट्रक्शंस आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ने हैं। देन हम बात करते हैं पार्ट ए की तरफ, जिसमें आपके टेन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे और आपके पास चार ऑप्शंस होंगे, आपको करेक्ट वाला चूज़ करना है। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है, application of principles of sociology to education is also known as. शिक्षा के लिए समाजशास्त्र के सिद्धांतों के अनुपयोग के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे आपके पास चार क्वेश्चंस हैं, जिनमें से आपको करेक्ट वन चूज़ करना है। हम वीडियो को ज़्यादा लेंदी नहीं करते हैं, तो इसीलिए आप देख सकते हैं क्या क्या क्वेश्चंस हैं। पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे भेज दूँगी, ठीक है, वरना आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपको आपकी जो बुक है D.el.ed में आपकी बुक लगाई हुई है आपके टीचर्स ने, आपको उसे एकदम ध्यान से पढ़ना है। जैसे कि अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the word democracy come from the Greek word. तो आपसे वो ग्रीक वर्ड पूछा है जहाँ से डेमोक्रेसी शब्द की उत्पत्ति हुई है। तो जब हम डेमोक्रेसी या लोकतंत्र का टॉपिक पढ़ते हैं तो उसमें, या फिर हम कोई भी टॉपिक जब नया पढ़ते हैं तो उसमें सबसे पहले हमें वर्ड बताया जाता है कि इस शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, कौन सी भाषा से हुई है, या उसका शाब्दिक अर्थ क्या है। तो आपको ये जो कॉमन कॉमन चीज़ें हैं ये आपको याद रखनी होंगी, क्योंकि यहाँ तो आप क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछ लिया गया है कि डेमोक्रेसी शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, बट जब आपसे डेमोक्रेसी का कोई लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ रहा है या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आ रहा है डेमोक्रेसी से, तो आप पहले तो यही बताएंगे ना कि डेमोक्रेसी शब्द का मतलब क्या है, वो शब्द कहाँ से आया है। तो इसीलिए बेसिक चीज़ें हैं जहाँ से एक मार्क्स के क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, तो आपको इन्हें नज़रअंदाज नहीं करना है।
इसके बाद है question number four, to which type of culture belongs attitude, religious beliefs, moral beliefs and etiquettes. दृष्टिकोण, धार्मिक विश्वास, नैतिक विश्वास और शिष्टाचार किस प्रकार से संस्कृति से संबंधित हैं? फर्स्ट है भौतिक संस्कृति, बौद्धिक संस्कृति, अभौतिक संस्कृति और औद्योगिक संस्कृति। तो मुझे नहीं लगता कि मेरे को यहाँ पे एक एक क्वेश्चन आपको इस तरीके से वर्बली बताना ठीक रहेगा। आप देख सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी कि आपके साथ Question Paper डिस्कस करवा लिया जाए या सॉल्व कर लिया जाए, बट अभी मेरे मास्टर्स के एग्ज़ाम्स होने की वजह से मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा है, बट कोशिश रहेगी। अभी मुझे आपके लिए एमसीक्यू क्वेश्चंस भी प्रिपेयर करने हैं। कुछ टॉपिक्स के एमसीक्यू क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, कुछ टॉपिक्स के नोट्स वीडियोस भी अवेलेबल हैं चैनल पे, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। ठीक है। देन कल्चर क्या होता है, जो आपने सी टेट में पढ़ा हुआ है ना बेसिकली, जैसे कि यहाँ पे पूछा गया है what type of education of the family imparts to the children, बच्चे को परिवार में किस तरह की शिक्षा दिया जाता है, औपचारिक, अनौपचारिक, विचारपूर्वक या नियमित। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएंगी, और अगर आपको ये भी नहीं आता है तो फिर क्या ही कहना, ये तो बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं जो आपको आनी ही चाहिए। The main purpose of Navodaya Vidyalaya is to give education to rural talented students, urban students, girl students only and rural students. तो इस तरीके से गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे दस क्वेश्चंस आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गए। उसके बाद पार्ट बी में आपके रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन है, जहाँ पे आपके पास आ, दो स्टेटमेंट आपको दी जाएंगी। ठीक है, आपके सामने से क्वेश्चन नंबर वन मैंने कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास दो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट ए और स्टेटमेंट बी। आपको इन दोनों स्टेटमेंट्स को ध्यान में पढ़ के यहाँ पे आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आपको इनमें से चूज़ करना है कि कौन सी स्टेटमेंट बोली गई है। आपको इसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है, बस ये जो दो स्टेटमेंट दी गई हैं आपको इन्हें एटलीस्ट दो बार पढ़ना है, समझना है कि स्टेटमेंट में क्या कहा गया है। उसके बाद आपको ऑप्शंस को पढ़ना है। अगर आपको तब भी समझना आए तो ऑप्शंस पढ़ने के बाद वापस से एक बार स्टेटमेंट देख लेना। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए मैं कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि I hate this type of questions, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आते, बहुत कंफ्यूजिंग टाइप ऑफ होते हैं, तो मैं क्या ही बोलूँ इसके बारे में। बट अगर आपको एक बार ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आगे के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए। ओके, तो इस तरीके से पांच क्वेश्चंस आपके यहाँ पे हैं। इनके बाद ये दो दो मार्क्स के हैं। ओके, जो पहले पार्ट वन था हमारा वो दस मार्क्स का था, दस क्वेश्चन थे, one marks each. Part second जो है उसमें आपके पांच क्वेश्चन हैं दो दो मार्क्स के, तो ये आपका दस मार्क्स का है।
इसके बाद नेक्स्ट आपका पार्ट सी की तरफ बढ़ते हैं हम, जिसमें आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। यहाँ पे दोबारा से लिखा हुआ है कि do any five questions from this, आपको ये ध्यान देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास आठ क्वेश्चंस हैं, इनमें से आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है describe the nature and composition of Indian society. Then है discuss the preamble of Indian constitution. तो इसके लिए तो पहले आप बताएंगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कब बना, ठीक है, उसको कितना टाइम लगा, फिर आप बताएंगे प्रियम्बल क्या है। इस तरीके से आपको आंसर लिखना होता है। देन है describe the merits and demerits of Kothari commission. तो इसके लिए पहले तो आप बताएंगे कि कोठारी कमीशन क्या है, ठीक है। लाइक सबसे पहले आपने यहाँ पे लिख दिया कोई आंसर नंबर थ्री, इस तरीके से आपने लिख दिया। फिर आप लिखेंगे कोठारी कमीशन, ठीक है, कोठारी कमीशन आप ब्लैक पेन से लिखेंगे, फिर आप उसको बताएंगे ऐसे ऐसे, ठीक है। सबसे अच्छा आइडिया पता है क्या होता है लिखने का, ये मैं आपको अभी बताती हूँ, आगे फ्यूचर में भी काम देगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे पेजेस को, पेजेस भी तो भरने होते हैं हमें कि कितने पेजेस कवर किया, एक लिमिट होती है, क्योंकि अब एक एक वर्ड बैठ के तो कोई टीचर गिनता नहीं है। तो आप क्या करना, जैसे आपकी ये शीट है सपोज, तो यहाँ आपने ऐसे लिखते हो आप आंसर नंबर थ्री, ये तो मार्जिन के इस साइड आप लिखते हो, ठीक है। तो आप क्या करना, वन मिनट, हम्म, तो आप यहाँ पे पहले लिख देना कोठारी कमीशन, ऐसे ब्लैक पेन से हेडिंग डाल देना कोठारी कमीशन, फिर उसके नीचे वाली लाइन से आप लिखना स्टार्ट करना, ठीक है। इसके अलावा जब तक आपको Question Paper नहीं मिलता आप इस साइड भी स्केल से मार्जिन बना लेना। इतना लिखने के बाद आपको फिर यहाँ पे टेबल बनानी होगी मेरिट्स एंड डीमेरिट्स करके, इस तरीके से। तो आप मेरिट्स एंड डीमेरिट्स में तीन तीन पॉइंट आप लिख देना, हो जाएगा आपका काम, ठीक है। इसके अलावा अगर आप कोई वो लिख रहे हो, कोई कोटेशन लिख रहे हो किसी फिलोसफर की, ठीक है, तो आप उसको भी इसी तरीके से लिख सकते हो। आपको सेंटर में लिखना है फिलोसफर का नाम, फिर उसकी कोटेशन और सेंटर में करके ऐसे, ठीक है, ऐसे करके लिखना है। इससे क्या होगा, आपका पेज जल्दी भर जाएगा, ठीक है। हम लोग मास्टर्स में यही करते हैं, इस वजह से मैंने सोचा आपके लिए भी हेल्पफुल रहेगी, प्लीज़ इसको गलत वे में मत लेना, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर फोर है what is the school mapping explain. तो यहाँ पे आप इसको एक्सप्लेन कर देंगे, इजी है। देन आपसे नेक्स्ट पूछा गया है समावेशी पाठ्यक्रम के लक्षण बताइए, कैरेक्टरिस्टिक, ये भी इजी है। देखिए पेपर हार्ड नहीं होता, पेपर ना सभी बच्चों को ध्यान में रख के बनाया जाता है। कुछ क्वेश्चन ईजी होते हैं, कुछ क्वेश्चन हार्ड होते हैं। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स है how do you identify diversity in your classroom as a primary teacher. देखो एक क्वेश्चन तो ये हो गया, how do you identify diversity in your classroom. Then next question इसी में पूछा है as a primary teacher how do you accomplish accommodating this concept with your students. अगर इंग्लिश में ना समझ आए तो हिंदी में पढ़ लेना, हिंदी में ना समझ आए तो इंग्लिश में पढ़ लेना। प्राथमिक शिक्षक के रूप में आप अपने छात्रों के साथ इस अवधारणा को समायोजित करने का कैसे कैसे पूरा करेंगे। तो देखो आपको अपनी बात को जस्टिफाई करने के लिए एग्जाम्पल्स लिखने पड़ेंगे। बिना एग्जाम्पल्स के आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। अब आप बोलेंगे कि इसमें लिखा तो है नहीं कि एग्जाम्पल लिखो, तो हम क्यों टाइम वेस्ट करें, तो आपको एग्जाम्पल लिखना पड़ेगा, ठीक है। आपने बोल दिया कि हाँ हम ऐसे ऐसे करेंगे, हम ऐसे कर सकते हैं, तो आप उसको कैसे करोगे वो भी तो बताओगे ना, उसको एग्जाम्पल दोगे। फॉर एग्जाम्पल आप लिख दोगे कि हम उनकी भाषा को क्लास में प्रोत्साहन करेंगे, या हम उनकी जो उनकी मातृभाषा है उसको प्रमोट करेंगे, उनको दबाएंगे नहीं, हम बच्चों को बोलेंगे कि अपनी मातृभाषा में ही बात करो, है ना। तो आप कैसे करेंगे, उसका क्या बेनिफिट होगा, तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि एक्टिविटी आप लिख सकते हो कि जैसे एक टीचर क्लास में जाते हैं तो गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून बच्चे विश करते हैं, तो आप ये चीज़ कर सकते हो कि आपके क्लास में कितने लैंग्वेज वाले बच्चे हैं, जैसे गुजराती है, पंजाबी है, हरियाणवी है, कितने बच्चों को कितनी लैंग्वेजेस आते हैं, आप ये देख सकते हो। फिर आप एक दिन एक लैंग्वेज के लिए रख सकते हो कि आज हम गुजराती में विश करेंगे, आज हम तमिल में विश करेंगे, आज हम हरियाणवी में विश करेंगे। तो इससे क्या होगा, बच्चे को लगेगा कि हाँ टीचर ने हमारी लैंग्वेज को भी महत्व दिया, टीचर हमारी भाषा में बोलती है, ठीक है। वो बच्चा फैमिलियर फील करेगा वहाँ पे, उसको उसके घर जैसा फील आएगा। इसके अलावा क्या होगा कि जो बाकी के बच्चे हैं वो दूसरी लैंग्वेज भी सीखेंगे, जैसे कि एक गुजराती बच्चा है वो तमिल सीखेगा तो अपने घर में जाके भी बताएगा कि मम्मी आपको पता है तमिल में गुड मॉर्निंग को ये बोलते हैं। इसके अलावा आपको भी समझ में आएगा अलग-अलग भाषा के बारे में, क्योंकि अगर आप के वी एस ज्वाइन करते हैं एज अ प्राइमरी टीचर तो के वी एस में तो ट्रांसफ़र होता रहता है, तो पता नहीं आपका ट्रांसफ़र कहाँ हो जाए, तो इसीलिए आपको कई सारी भाषाएँ थोड़ी-थोड़ी आनी चाहिए, काम चलाऊ आनी चाहिए कि क्लास में आप अटके ना। तो आप इस तरीके से एग्जाम्पल्स और एक्टिविटी अपने क्वेश्चन में ज़रूर लिखें। देन क्वेश्चन नंबर सेवन है, school and home are the true places of learning. Certainly analyse that the role of family and school is to develop skill and values. अब आपके सामने ये एक स्टेटमेंट रखा गया है, आपको इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करना है, ठीक है। तो आप जब क्वेश्चन लिखेंगे इसका तो ऊपर पहले आप ये स्टेटमेंट ऐसे लिखेंगे, इसको अंडरलाइन करेंगे ब्लैक पेन से, उसके बाद आप नीचे से इसका आंसर लिखेंगे। मैं आपको साथ के साथ बता रही हूँ कि आपको किस तरीके से लिखना होता है। देन क्वेश्चन नंबर एट है, how does it feel to be the first generation learner of your family to attend school. School जाने के लिए अपने परिवार की पहली पीढ़ी के शिक्षार्थी होने पर कैसा महसूस होता है। तो आपको जो क्वेश्चन इजी लगता है, इजी तो सारे ही हैं, बट जो क्वेश्चन में आपको लगता है कि हाँ ये क्वेश्चन मैं बहुत अच्छे से लिख सकती हूँ, तो आपको वो क्वेश्चन करना है। उसके बाद आप क्या करना, वैसे तो Question Paper पे अलाउड होता नहीं है लिखना, पर आप पेंसिल से पेंसिल से Question Paper पे एकदम हल्का हल्का एक्टिविटीज़ लिख सकते हैं कि हाँ हम ये एक्टिविटीज़ में डालेंगे, क्योंकि जब आप लिखने बैठेंगे तो हो सकता है आपको एक्टिविटीज़ याद ना आए।
देन आपका पार्ट फोर, जहाँ पे आपके आठ मार्क्स के क्वेश्चन हैं और यहाँ पे आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं सिर्फ, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, Indian society is a society of different classes, caste, religion, language and culture, justify. बहुत ही ईजी है, आप कर देंगे। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the societal challenges in India, discuss any three of them in details. ये भी आप कर देंगे। भारतीय समाज में कौन-कौन सी सामाजिक चुनौतियाँ हैं। आप क्या करना कि जैसे कि आपने लिख दिया सोसाइटल चैलेंजेस, ऐसे करके आपने हेडिंग डाल दी, ठीक है। फिर आप पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज जितने भी आ, आपको आ रहे हैं आप वो ऐसे लिखते जाएंगे, चाहे आप आठ लिखें नौ लिखें, लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला हुआ है किसी तीन को विस्तार से एक्सप्लेन करें, तो आपने आठ नौ चुनौतियाँ बता दी, अब उनमें से किसी तीन को ऐसे हेडिंग डालेंगे आप, एक्सप्लेनेशन छोटी सी हेडिंग डालेंगे, फिर नीचे तीन को एक्सप्लेन कर देंगे। तो आप इस तरीके से जब आप आठ नौ पॉइंट लिखेंगे तो टीचर पे अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा कि हाँ बच्चे को ये भी आता है, ठीक है। आपको एग्जाम्पल्स भी लिखने हैं यहाँ पे, याद रखना। देन क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what do you mean by universalisation of any elementary education. First question, what are the obstacles in obstacles in achieving this goal, suggest remedies. भारतीय शिक्षा के सार्वभौमिकीकरण का अर्थ बताइए, इस लक्ष्य को प्राप्त करने में आने वाली बाधाओं का वर्णन कीजिए।
ले वो पैसा देना बेटा तू हट जा। तू उधर ही।
देन आपका फोर्थ क्वेश्चन है, what do you understand by wastage and stagnation. Okay, जो भी है। As a teacher how you minimise the problem, this problem. अवरोधन और अव्य अपव्यय क्या क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, तो आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो इस तरीके से आपके सामने यहाँ पे आठ क्वेश्चंस हैं जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस है। सिंपल है तो आपको इसको सिंपल नहीं लिखना है, आपको इसे एक्सप्लेन करना है अच्छे से विथ एग्जाम्पल्स। और अगर आपको थोड़ी बहुत ड्राइंग आती है, देखो मैं बोल नहीं रही कि करना है, बट अगर आप करना चाहते हो पूरी तरीके से, मतलब पूरे तरीके से ऑप्शनल है, आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, लाइक हमारे पेपर में ना एक, मुझे ठीक से याद नहीं है, बट एक प्लांट को रिलेटेड एक वो था एक्टिविटी, मैंने क्वेश्चन अपने आंसर में लिखी थी कि आप छोटे बच्चों को क्या एक्टिविटी कराओगे। तो मैंने ऐसे प्रॉपर उसमें था कि मैं बच्चों को पॉट प्लांट ग्रो करने के लिए बोलूँगी, तो मैंने उनको बोला था हमें एक प्लास्टिक का ग्लास लेना है जो मार्केट में होता है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह जिसमें हम पीते हैं, और उसमें हमें मिट्टी भर के एक बीज डालना है और फिर हम उसे ऑब्ज़र्व करेंगे तो धीरे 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 वो ग्रो होगा। तो मैंने एक इस तरीके से एक ट्री टाइप का, प्लांट टाइप का अपनी शीट में बना दिया था। तो आप भी इस तरीके से एक छोटी सी एक्टिविटी आप ड्रॉ कर सकते हो तो कर देना, वरना कोई ज़रूरी नहीं है, पर लिख ज़रूर देना। कहीं आप सोचो लिखे भी ना एग्जाम्पल, लिख ज़रूर देना। टाइम है एक्स्ट्रा बचा हुआ है, पेपर हो गया है, तो बनाना चाहते हो तो बना सकते हो, आपकी शीट ही कम जाएगी, ठीक है। देन लास्ट क्वेश्चन है, define the role of teacher in identifying and addressing the issue of C W S N in the context of teaching learning environment. तो यहाँ पे आपसे सी डब्ल्यू एस एन के बारे में पूछा है, तो पहले तो आप ये पूरा बताएंगे कैसे होता है, क्या होता है, आप उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उसके साथ आप कैसे डील करेंगे, आपको पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो जब आपको, आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हैं, आपके पास पेपर मिल गया है, आपने देख लिया कि हाँ आ, मेरे को ये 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 क्वेश्चन करने हैं, आपने हल्का सा टिक लगा लिया, तो कोशिश करना कि पार्ट फोर से स्टार्ट करें, क्योंकि इन लास्ट अगर आपके पास टाइम की कमी रहती है और आपको ऐसा लगता है कि आपका पेपर छूट रहा है, तो आपके पार्ट वन में से जो एक एक मार्क्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं वो आपके छूटेंगे। और सच्ची बताऊँ वो भी नहीं छूटेंगे, क्योंकि लास्ट में आपको ऑप्शन से तो लिखना है ए बी सी डी, तो क्वेश्चन नंबर डाला और ए बी सी डी लिख देना जो भी करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से आपका पेपर नहीं छूटेगा। आई होप मैं जो कहना चाह रही हूँ आप उसको समझ रहे होंगे, और आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल तो डेफिनेटली रही होगी, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना ताकि सभी बच्चों तक Question Paper पहुंच जाए, उन्हें पता चले कि क्वेश्चन किस तरीके से आ रहे हैं एग्ज़ाम में। और डरने वाली कोई बात नहीं है, पेपर आपका इजी है, सारा सब कुछ हो जाएगा। और यस गाइस, चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर देना। आप लोग SUBSCRIBE नहीं करते हो चैनल को तो प्लीज़ मेक श्योर कि चैनल को SUBSCRIBE करें, उसके साइड में बेल आइकन है उसको भी हिट कर लेना, नहीं तो मेरी इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस हो जाएगी। तो इसीलिए बार बार बोल रही हूँ, चैनल को SUBSCRIBE किए बिना मत जाना, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू।